यशो मती मही आके नंदे लाला सुलचना, जे क्या कर रहे हूं? जे बीच मार्क पर... मार्क परी तो आ गई हूं मैं मुझे यही सब के सामने उत्तर चाहिए जोशोदा जी बताओ, अभी बताओ ये चोरी और मेरी जो इतनी हानी हुई है उसके बारे में क्या करोगी आप? भोलो! सुलक्षना, देखो, हम पता लगा लेंगे जो भी आवश्रक होगा, वो सब कुछ करेंगे हाँ, किन्तु, पहले तुम भीतर चल कर तो शांती से बैठो, और हमें बताओ तो सही क्या हुआ है भाबी, जशोदा भाबी, बहुत ही अनुचितू है मेरे साथ अब इससे क्या होगा? आज तो सारी सीमा पार कर दिये काना ने क्यों? तेरे घर में माकन खाने आया था वह? हाँ, आपको कैसे पता? चलना, भीतर चल, चल अपनी सारी गाता सुना देवाँ, आज़ा ये देनों एक साथ आ गई? अब इस माकन का क्या करें? अब बताओ, क्या समस्या है तुम दोनों की? आपके लल्ला ने मेरा माकन चुरायो है, पूरा पारंगत है चोरी में और जे माकन तो ऐसे चुरातो है, जैसे माकन चुराना कोई कला हो कला अच्छा, कैसे? माकन की पूरी पाच-पाच मठ्किया चट करगो और मेरे घर दो-दो मठ्किया इत्ते वर्सों से तो मैंने अपने लल्ला को भूखा रखो है न, उसे तो मैं माकन देती ना हूँ यह जो इत्ता सारा माकन इकठा करके रखो है, यह तो मेरे लिए है सुलक्षना, कस्तूरी ताना को यदि माकन खाना होता, तो अपने घर में खाता न तुम्हारी आके उजाता भला अच्छा जे बताओ, वो तुम दोनों के यहां आया कब था? मंदीर की भोगार्ती के समय काना तो तेरे यहां था न, कस्तूरी? तो सुलक्षना के यहां कौन था? और यदि वो तेरे यहां था सुलक्षना तो फर तेरे यहां कौन था? जशुदा जी बहुत अच्छी तरह से समरने मुझे जब मंदीर में भोगार्ती चल रहे थी और उसी समरने ना, मुझे अच्छी से समरने जैसे ही मंदीर की आरती आरम हुई थी न, काना ने मेरे घर में प्रवेश किया था लाली तु मुझे असत्य सिद्ध करने का प्रयास मती कर मेरे घर आया था काना क्या करें kaan रखी या माखन इसके साथ पकड़े कर तुफश जाएंगे चाची आप जूट क्यों बोल रहे हैं काना मेरे यह आया था काना मेरे घर आयाथा काना मेरे घर आया था आप जूट बोल रही है, आप जूट बोल रही है, चार्णी! अस! कौन हाग किसी के घर ना गया था? क्योंकि वो यही है, अपने दाओ के साथ? तेख लो! आओ! सोयम देखियों! जब मंदर की घंटी बजी थी ना, तो हम दोनों इनके साथ ही थें, और जब आरती की घंटी बजी ना, तब हम द्वार बन करके चली गई, क्यों जिजी? हाँ, और तब भी यह दोनों यहाँ सो रहे थें! सोते हुए काना कित्ता निर्दोश लग रहे है! हाँ, द्रिष्ठी ना हट रही हुँ, पहले आरोप लगा रही थी, अब द्रिष्ठी लगा रही हूँ! पर यह तो सच्ची में गार है! अब नींद भी तोड़ोगी क्या? हाँ, नेपो! बाल बाल बच गए! पर मैं कैसे मान लू जाशोदा जी, मैंने तो स्वयम अपनी आखों से देखा है! और मैंने केवल आखों से ही नहीं, अपनी पांचों इंद्रियों से काना कानूबव किया है! मेरा विश्वास करो आप दोनों! हाँ, हाँ, मेरा काना तो साक्षात नारायन है ना? यत्र तत्र सर्वत्र! तभी तो वो यहां भी था, तेरे यहां भी था, और सुलच्छना जी, आप के यहां भी था? पर… ना, ना, ऐसा करो दो-चार और गोपियों को बुला लो तुम दोनों! हाँ, उनसे भी क्यालवा दो, कि एक ही समय में काना उनके यहां भी था! माखन तुम दोनों के मूँपे लगो है, और माखन चौर मेरे ललना को बुला रही हो दोनों! नाना जशुदा जी, जे माखन तो काना नहीं खिलायों मुझे! हाँ, मुझे भी काना ने स्वयम अपनी हातों से खिलाया था! सच्छी! क्या हो केशो, जे सब मैं न जहनती जो सच्छी! बहार इतना कोला हल क्यों हो रहो है, जैसे सुलक्षन चाची और कस्तुरी जगडा कर रही है! यह क्या है? माखन दाओ! कर्या आया कासे? यह वाला कस्तुरी के घर से और यह वाला सुलक्षन चाची के घर से! तो मुझे न की घर हो भी आये! कोई इतने प्रेम से बोलाए, तो जानो तो चिये न दाओ! बस इतना जानती हूँ कि आपके कासा ने मेरा सारा माखन सा माप कर दियो! पर बाहर का खुलाल तो कुछ और ही कता कर रहा है! आप फिल्म चक्के देख लो! स्वाब से ही बदा चल जाएगो! कि इसमें कित्ता प्रेम है! शुडा के ना लायो दाओ! मुझे खिलायो! विश्वास करो! विश्वास करो जाशुदा जी! स्वयम काना ने मेरा माखन खायो! और बनराम के लिए भी लेके गो! हाँ! जही तो मुझसे भी कहा था उसने! ये धाओको खिलानो है! ले जाओ! अधिक सोचोगे तो सोचते ही रह जाओगे! लो ना दाओ! अच्छा! तो तुम दोनों कहना चाह रही हो कि माखन चुराने के बाद उसने बलराम के लिए भी मांगो! हाँ! अपने हाथ से तुम दोनों को माखन भी खिलाओ! और फिर तुमने उससे जाने भी दियो! हाँ! वही तो जशोदा जी! वो पूछ तो इतने प्रेम से हेक! मनाई नहीं करा जातो! हाँ! हाँ! और यही बात मैया को समझाते समझाते पूरा दिन और पूरी रात गयो! अब तुम मुझे भी विश्वास हो गुए जशोदा! तेरा लल्ला ही आया था मेरे गर माखन चुराने! आज तो सब भी आते यहाँ! ना दाओ! सब भी ना है अभी! जानकी छोटी है अभी! जे सोचके मैंने बात को जाने दियोगी तो उसका लाब उठाओ सावित्तरी ने! फिर भी मैंने कचुना कही! तो अब तुम सब का सहस इत्ता बढ़गाओ है कि तुम सब आपस में मिल गई? क्या लगतो है तुम सब को? कि तुम सब मिलकर मेरे फूल से निर्दोस बालक पर आरोप लगाओगी और मैं चुप-चाप सुनती होंगी? पर आरोप कौन लगा रहा है जशुदा? कानहा ने सच्ची में माकन चोरी की है! कानहा ने सच्ची में माकन चोरी की है! तो सिद्ध करो ना! अब किसीने कानहा के लिए एक सब्द भी कही ना! तो या तो साक्च ले कर आओ या उसे रंगे हाथ पकड़ के लाओ पर जुशुदार जी अब इस घर में प्रवेश उसी को मिलेगो जो साक्च ले कर आए ना! तो अपने आरोप को वापिस लो और अपनी भूल सुईकार करो! अब किसी की एक भी ना सुनूंगी मैं! हाँ नहीं को! काना, अत्थी हो गई है! अब बंद करो ये माकन चोरी का खेल! कोपिया अब साथ नहीं बैटेगी! सब मिलकर कोई ना कोई योद्ना अवस्य बनाएगी तुमारे विरूद! देखो! देखो क्या अंदसा की है! मेरे घर का दृस्य भी कचु भीनना है! पूरे घर में माकन बिख्रा पड़ो है! ऐसे ही चोरी होती नहीं! तो हम पर्मानन जी के सथ व्यापार कैसे करेंगे? और धन्वार कैसे बनेंगे? पर समस्य तो जे है कि हमारी बात मानने को यसोदा जीजी तैयार ही ना है! अब उनके लिए साच कहां से लाएं हम! और कैसे? हमें काना को रंग यहाथों पकड़ना पड़ेगो! जित्ता आसान लग रहे हो है उत्ता आसान ना है उसे पकड़ना! जैसे ही मेरे हादों ने उसके पाओं को छुआ था! अचानक ही जाने कहां खो गई दिने? उसके बाद क्या हो मुझे कच्छु पतो ही ना चला! ऐसो है वो! कनहिया! अरे बावली! नन्ना सा बालक है वो! कोई सिद्द्चमत कारी सादू महत्मा थोड़ी है? सादू महत्मा को तो पता न मौसी! पर चमतकारी अवस्य है! क्योंकि मेरे साद भी ऐसा ही हुआ था! चंता मत करो मौसी! दो गुलू से भी अधिक मिटेगो! पूके की भूट मिटाने का पुन्य प्राप किया है आपने! मधू से भी अधिक मीटी बातों के चमतकार से बहका दिया था मुझे भी उस माधर में! मेरा अनुबव भी इन सबसे समान है मही है! उसके छूते ही सारी सुद्बुद भूल गई थी मैं! जाने क्यों? अपने ही हातों से साहराम आखन दे दिया था मैंने उस नंद की सोर से! वैसे जे तो सच है! कि उसकी मुडली की धुन के सममोहल में मैं भी कीची चली गई थी उसके पास! पर तुम सब जो कह रही हो उस पे तो मुझे भी विश्वास ना है! तो जशोदा को कैसे होगो? पर मौसी सत्य तो जे है कि मेरे साथ भी बिलकुल ऐसा ही हुऊ था! अपने हातों से माखन खिलाकर मेरा मन भी मो लिया था उसमनमोहल ने वैसे माखन खिलाकर मेरा मन भी हर लिया था उसने ऐसा मनोहर है वो! तो इन सबके घर गो है वो! बस मेरे यहां ही नायो! सबके सब किसी एक स्पान पर इकट्यों गयोंगी! हाँ! सही केरो है दाओ! अब गेरा सोच विचर कर रही होंगी! हाँ! सही केरो है दाओ! माखन भले ही चुरातो है पर चुराते हुए कितना प्यारा लगतो है ना? हाँ! ऐसे तो पकड़ लियो उन्होंने अस माखन चौर को! एक युद्र शोडाउन सबका कि तुमारे विरूत देर सारे सक्ष्य क्यासे इकट्टे करे अभी तु धीर सारे प्रेम भरे नाम इखटे किये उन्होंने मेरे लिए कनेया! लन्द की सोर, माधम, मन्मोह और मन्मोहर यह सब कौन है? यह मेरे नाम है दाओ, गोपियो ने दी है मुझे यह तो सौंपा भी नहीं है अभी तो बस एक की नाम से पुकार रहे होंगी वो सब तुमें माखन चौर यह कि अखवान, वार अभी तो, यहालो यहालो कि लिएफ दो यहालो मागदे के अज़िग कि अखवादे के ढाम कि वहालो माटचर देखो तो चिची, कैसे निश्चलों और निर्दोस लग रहें दोनों, ऐसे जैसे स्वयम नारायन का स्वरूप हो अरे, ये शोडा, ये क्या हो गया तुम्हें अचानक? जिची, इतने निर्दोस से फूल जैसे बालकों पर कैसे लांचल लगा रहे हैं सब की सब? इनका रिदेना कापता, नारायन का भी बहना है इने अच्छा बस, शांत हो जा, तुम्हें तो पता है ना उनका सामना कैसे करना है? बस अब रो मत मैं ना रो रही जिची, मैं क्यों रोने लगी भला? रोएं वो जो मेरे लल्ला पर जूटा आरोप लगा रही हैं तानहा बल्राम उच्चाओ दोनो उच्चाओ चलो दूद पीके सकती साली हो जाओ दोनो लो पल में अगनी की तपिश, पल में जल की शीतलता ऐसे अनोखित वभाव की है ये ये शोदा गोपिया इससे टकरा कर बूल कर रही हैं हमें कोई योजना बनानी पड़ेगी, कहां खोई हो तुम सब उसके भूलेपन में, उसकी मनमोहक मुस्कान में, उसकी सम्मोहक गहरी आँखों में, उसकी मेटी बातों में हमें कहां खोगा? खोई तो गूपिया है महिया, लगतो है अब मुझे उन्हें जगाना पड़ेगो तुम सब तो उसके बारे में सोच सोच की जाने कहां खो जाती हो और चली हो उस माखंचोर को पकड़ने पर कोई ना कोई उपाय तो निकालना पड़ेगो कोई ऐसा उपाय जिससे हम उसकी मीटी बातों के जाल में न फसे और उसकी मुश्कान से मोहित न हो जाए सबसे अधिक संकट तो उसकी आँखों से है पर जे संबो कैसे होगो? उसे देखते ही हम नारान नारान का जाप आरम कर देगे मन नारान में रमेंगो तो उसकी माया हमें ठग न पाएगी पर अब प्रस्थ ये है कि हम उसे रंगे हाथों पकड़ेंगे कैसे हम सबके यहाँ तो वो माखन चोरी कर चुको है अब किसके यहाँ जाएगो वो माखन चोरी करने? मेरे यहाँ दूद पर पूरा सम अपना किया तुने लल्ला? कव माता रूस्थ हो जाएगी जे तु कहाँ दे के मुस्कुरारो है लल्ला? कभी भूमी पर देख रो है, कभी द्वार पर देख रो है गोप्या इसके विरूद योधना बना रहे है ना चोटी माँ उसे के बार में सोच रहा होगो यह क्या क्या मैन है तो तुम दोनोंने हमारी बाते सुन ली उन गोप्यों की चिंता मती करो तुम दोनों उन्हें तो मैं समाल लूँगी ना मया, हम बड़े भी तो हो रहे हैं हमारी समसा हम सेम समालेंगे है ना दाओ? हाँ चोटी मा, हम दोनों इतना बड़े तो हो भी गए क्या अपने समसा स्वेम सुल स्वा सके आप दोनों हस्की हो रहे हो? तो हसने के बात नहीं है, हम सच्ची में बड़े हो गया है हाँ, बड़े तो तुम हो ही गयो जे पकी-पकी मूछे जो निकल आई है तुम दोनों की हीम जैसी स्वेट हाँ, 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 हाँ तुम दोनों चाहे कित्ते भी बड़े क्यों न हो जाओ हमारे लिए हमारे लल्ला ही रहोगे समझाई? तुम तुझा सुदा जी की पक्की सकी हो, फिर तुम हमारी साहता क्यों करोगी? क्योंकि मुझे पतो है कि कानहा निर्दोश ना है मैंने स्वयम देखू है उसे कस्तूरी के घड़ से माखन लेके जाते है सुन लियो भावी, और आब मुझे जूटा बोल रही थी जे आपस में जगरने का समय ना है लाली उसके विरुद्ध इकटा होने का है जावेगो सच्छी मेरे कहने का अर्थ है कि वो आएगो ये तुझे कैसे पतो हां ऐसे पता ये मत ही पूछो पर आपको उसे लुबानो होगो किसी तरह उसे पता चलनो चाहिए कि आप कौनसे समय घर पे ना रहोगी और जे भी कि वहाँ बहुत सारा माखन रखो है पर फिर अपने आप जाग में फज जावेगो है नाराय कस्तूरी का उपाय सफल कर देना मैं भी वही अनुभब करना चाहती हूँ जो इन सब ने अनुभब क्यो है बस तो फिर तूसे अपने घर बुलाने की तयारी कर प्रभावती और हम सब लोग वहाँ छुपकर बैठ जाएंगे फिर जैसी वह वहाँ आएगो हम सब उसे चार और से घेर लेंगे और रंगे हाथो पकड़कर जशुदा जी के घर लेकर जाएंगे उसे आपके लल्लाने मेरा माखन चुरायो है पूरा पारंगत है चोरी में और जे माखन तो ऐसे चुरातो है जिसे माखन चुराना कोई कला हो कला अब तो मुझे भी विश्वास हो गुए जशुदा तेरा लल्ला ही आया था मेरे दर माखन चुराने संसार के कपट से अनभिग्य है मेरा लल्ला भोला भाला है ऐसे निर्दोस पर आरोब लगाते इन्हें दनिक में लज्जा ना आती कि